हला अबरीवान, तो अभी क्लास्टर वाली बच्छपाड़ी, आज की विजिवरों में आप लोगों सामने लिगा चाहिए कोई क्लास्टर साइन का चाप्टर का वन शॉर्ट एक्स्टर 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 आता है या नहीं आता है तो चप्टियो बचल चालो करते है विल्ड है अगजिवरों आप्लमा है रिपॉडक्शन को और समझते हैं कि भाई एक्सटर अगमें गत्यून हम एक्सटर चालो कर ने से पहले एक सवाल है, क्या सवाल है सर, कि भाई ये reproduction जरूरी क्यों है, why reproduction is necessary, ठीक है, हाँ recording चल रहे, ये बहुत बढ़ी है, reproduction जरूरी क्यों है, मेरा सवाल है तुछ से, तू बता मेरे को, reproduction जरूरी क्यों है, why there is need of reproduction, सर इस दुनिया में इतने सारे species हैं, हाँ, किसी भी एक particular species को, इस इस दुनिया में रहना, बड़ी बाद नहीं है, इस दुनिया में आई गई, लेकिन, exist करते रहने के लिए, exist करते रहने के लिए क्या जरूरी है exist करते रहने के लिए जरूरी है जिसका नाम है reproduction क्या के लिए रहा है हाँ सर बिल्कुल के लिए किसी भी एक particular species को इस दुनिया में continuity बनाए रहने के लिए जरूरी चीज का नाम है reproduction ठीक है आगर reproduction नहीं होगा तो species हमारी extent कर जाएंगी, ठीक है, मतलब खतम, ठीक है, तो to retain a particular species, हमें reproduction करना होता है, reproduction हमारा process हो रही होती है, दुनिया के अंदर, अब यह जो reproduction ही process है, यह होती क्या है, इंसान का बच्चा इंसान की तरह दिखेगा न, इंसान का बच्चा जो होता है, हाती की तरह थोड़ी मुंडी इंसान की सरीर, घोड़े का, ऐसा थोड़ी नहीं हो सकता है, तो कुछ ना कुछ तो transfer होता है, ताकि इंसान का बच्चा इंसान की तरह दिखता है, हाती का हाती की तरह, जिराफ का जिराफ की तरह, शेर का शेर की तरह, शेर का बच्चा जो होता है, भेड़ सुनिय बन रही होती है, नहीं नहीं species बनती है, तो भाया, variations आती है, नहीं नहीं species बनती है, नहीं नहीं species आती है, दुनिया में बदलाओ, आता है, समझ रहे हो, हाँ, समझ रहे हैं, अब जो दो modes of reproduction, asexual और sexual, आप भाई पढ़ लेते हैं, asexual, single parent की involvement, तु कहां से निकल दा है, single parent की sex की involvement ही होती है, ठीक है, कोई भी जो होता है, sex नहीं involved होता है, asexual reproduction के अंदर, जो new individuals स्वाम होते हैं, asexually reproduce होने के बाद में, उन्हें clone कहा जाता है, सर एक बात बताओ, जो new individuals हैं, उन्हें clone ही क्यों कहा जाता है, भाई, clone इसलिए कहा जाता है, क्योंकर वो genetically or phenotypically egg जैसे हो मतलब सर मतलब यह है कि तुम उनको देखोगे भाई बैक्टीरिया है यह बैक्टीरिया है यह बैक्टीरिया का बच्चा हो यह बैक्टीरिया है हमारा यह बैक्टीरिया है यह बैक्टीरिया है हाँ अब इस बैक्टीरिया ने करें डिवाइड च्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष क्या कोई फ़रक दिख रहा है नहीं सर बड़ा होगा फिर ऐसी हो जाएगा तो भाई बैक्टीरिया का बैक्टीरिया की ही तरह ही दिखेगा कोई लेकिना में अलगेस थीक है ठीक है पोटेटो पोटेटो सारे आलूई होते हैं एक जैसे ही दिखाई देते हैं जीन डीन डीन एक जैसा होता है या जीन एक जैसा होता है हाँ जो एक सेक्शुल लिप्रडक्शन होता है उसमें क्लोन इसलिए कहा जाता है क्योंकि भाईया उनका डीने उनका डीने में भी कोई जलाओ नहीं आने वाला, but sexual reproduction के केस में आता है, भाई भी बता हूँ का, कैसे आता है, अब amoeba, hydra, flatworms, many plants, like potato, onion, etc, सम्में हमें, एक sexual reproduction देखने को मिल रहा होता है, इसके कुछ various types है, आजा भाई पढ़ लेते हैं various types को ही, पर समझा दू various types, बड़ी असान हो जाएंगी, fission, fission क्या होता है, एक cell से टूट जाना दो cell में, अचा यहां पर नहीं समझाते हैं, थोड़ा सा cell, cellिया का भी तो हमें कहानी बानी बतानी है, fission क्या है, एक organism है, जो कि दो या दो से ज़ाधा organism बना देता है, या जिसे binary fission और multiple fission भी कहते हैं, क्या, भाई यह एक थे हमारे cell, इनका cellिया तो है नहीं, तो इनका दिल तूट गया, तो यह तूट गया, बाई, सबसे पहले इनका nucleus तूटा, सबसे पहले क्या तूटा, सबसे पहले इनका nucleus तूटा, karyokinesis होगी nucleus की, nucleus तूट गया भाई इनका, पर उसके बाद में जो होता है, cytoplasm तूट गया, cytoplasm तूट के भाईया, दो में divide होगा, दिश दिश, दो अपने बच्चे बना लिए, तो भाईया यह जो दो बच्चे बने, यह दो में divide कर जाएगा, नहीं, तो theoretically हमार कह सकते हो, practically हमार नहीं, क्योंकि parent का कोई हिस्सा ही नहीं बच रहा है, भाई, parent गया तो गया, प्रेडेंट गया भाई, गायब, सीखे, तो भाईया, यह होता है हमारा, फिजन, ठीक है, क्या है फिजन, दो तरीके के होता है, binary fission, यानि एक से दो बनाना, यह क्या हुआ, यह एक से दो बन गए, यह क्या है, यह binary fission है, nucleus एक ही बाई डिवाइड करता है, इसके अंदर, paramecium, amoeba, bacteria और euligina, अज़ बैक्टिरिया, इसको जो होता है, वो इस्तेमाल कर रहे होते हैं, इसका mode of reproduction यह होता है, हमारा amoeba के अंदर, paramecium के अंदर, algena के अंदर, और bacteria के अंदर, mode of reproduction हमारा binary fission होता है, अब multiple fission की ज़रा बात करते हैं, multiple fission, multiple fission यानि कि भया, हो था कब है, अगर वो organism यह सोचेगा, कि मेरे को खत्रा मैसूस हो रहा है, तो वो अपनी जादा से जादा copies बनाने की कोशिश करेगा, क्योंकि हमने ऐसे कि chapter की शुरुवात में पढ़ा, chapter की शुरुवात में हमने क्या पढ़ा, कि भया reproduction क्यों ज़रूरी है, ताकि इस दुनिया पे किसी एक particular organism की necessity बनी रहे, continuity बनी रहने के लिए reproduction की necessity है, reproduction अगर नहीं होगा, तो continuity नहीं होगी, तो हाँ कोई organism reproduce क्यों करता है, क्या कि भया वो अपनी पूरी की पूरी generation को बचा ले जाए, इसलिए multiple fission के दौरान, multiple fission के दौरान, हमें यह देखने को मिलता है, कि जब आपका organism को, जो की single cell organism है, single cell है उसके पास में, उसे ये खत्रा महसूस होता है, कि भाई, खत्रा महसूस हो जाता है, कि भाई, अब मैं नहीं बचूँँगा, तो मैं क्या करोगा, मैं अपनी जादा से जादा copies बनाऊँगा, जादा से जादा copies, देखरो एक है, उसने अपने उपर पहली बाद तो एक protection मना लिया, कि भाई, बच जाऊंगे, protection मना लिया, अब ये protection हो गया, protection हो गया, तो protection मनाने के बाद में, ये अपनी nucleus को multiple times divide करता है, repeatedly divide करता है, और cyst formation कर लेता है, repeatedly divide करेगा, तो इतनी सारी copies बना लेगा, माल लो 50 copies बन गई, 50 में से माल लो 10 तो बची जाएंगी, अगर conditions harsh हो गई, जैसे खाने की availability नहीं है, बहुत जादा ठंड पड़ गई, या एकदम से environment change हो गया, climate change हो गया, climate change हो गया, तो बहुत दस तो इसमें से, हम से कम survive कर जाएंगी, हाँ बिल्कुल, तो amoeba, plasmodium, many algies, ये mode off को follow करते हैं, जब ये कब follow रहा होता है, जब follow रहा होता है, जब उन्हें ये लगता है, भाई, अब हमारा समय गया, ठीक है, अब हम नहीं बचेंगे, तब वो ये mode को follow कर रहा होते हैं, और तब उन्हें इसका result भी देखने को मिलता है, कैसे मिलता है result देखने को, ताकि उनकी species के continuity बनी रहती है, वो उनकी species बच जाती है, इस mode को follow करने की वज़ा से, अब next आता है budding, budding क्या होता है सर्फ बड निकलना, ये बड निकल गया, ये बड निकलते ही क्या करता है, ये बड निकलते ही, जैसे ही निकलता है, फिर इसकी growth होते होते, ये parents से ही attach है, hydra इसको follow करता है, ये parents से attach है और ये grow कर जाता है पूरा नय organism मन जाता है अब जब नय organism मनेगा तो भाईया ये यहां से detach होके और अलग हो जाएगा में जो CBSC का point of question है वो है भाईया what is the difference between fission and fragmentation क्या पूछेगा fission of fragmentation के बीच में difference बता दो हमें इसके बीच में difference क्या देख भाई fission के लिए हमने पढ़ा था कि fission सरफ और सरफ किसमे होता है सरफ और सरफ unicellular में हो रहा होता है किसमे हो रहा होता है सरफ और सरफ unicellular में unicellular में होता है fission fragmentation किसमे होता है multicellular में multicellular का example क्या है spirogyra spirogyra ये spirogyra है तुम कभी नदी पे गये हैं नदी पे गये हैं तो भाई वहाँ पे नीचे नदी में तुमने अगर साफ पानी होगा तो नीचे घास तैरती होगी घास तैर रही यहाँ नदी बहुत लंगी घास तैर रही होती है वो इस पाइरो गयरा होती है ठीक है इस पाइरो गयरा इसको पूरी नई ग्रास बन जाती है, तो यह हमारा fragmentation है, multi-cellular organism के अंदर देखने को मिलता है, unicellular organism के अंदर fragmentation नहीं देखने को मिलेगा, मिलेगा देखने को हमें क्या? फिजन देखने को मिलेगा unicellular organisms के अंदर, छीख है? अब उसके बाद में regeneration होता है, regeneration वही जो तुमारी यह चिपकली का होता है, क्या सर, क्या होता है चिपकली का? मैं चिपकली की तुम पूच कट डालो, चिपकली की पूच कट डालो, क्या होगा? चिपकली की पूच कटने के बाद में दुबारा होगी आएगी, कटने के बाद में planaria, planaria क्या है planaria को तुम card डालो card दिया तुमने, तीन हिस्सों में card दिया, ठीक है अब तीन हिस्सों card दिया, मरता नहीं है ये इसका ये हिस्सा, regeneration होने के लिए एक चीज की जरूरत होती ही, जो ज़्यादा detail है, लेकिन बता दे रहा हूँ तुमने, कोई tension नहीं, regeneration होने के लिए एक चीज की जरूरत होती ही, जिसका नाम होता है totipotent cell, totipotent cell, इसकी जरूरत होती है regeneration होने के लिए, अब totipotent cell क्या है सर, totipotent cell एक ऐसे type of cell होते हैं, जिनके पास में ये capability या ability होती है, ability होती है to form to form whole organism, ठीक है, ये पूरा का पूरा organism अपने ही अंदर से बना सकते हैं, पूरा का पूरा organism, ability होती है इनके पास में कि अपना पूरा organism बना ले, हमारे अंदर होते हैं totipotent cell नहीं, हमारे अंदर एक stage पे होते हैं totipotent cell मोचूद, कहां, human के अंदर एक cell ऐसा होता है, जो totally potent होता है, जेड से नाम चालू होता है, इसी chapter के अंदर उसके बारे में पूरा सर क्या बात कर रहे हो, तो मुझे answer in the comment section दोगे, answer in the comment, ठीक है, answer आपको कहा देना है, comment section में देना है, जित्ते questions मैंने पूछे हैं, उस questions के number one, number two, number three question करके, उसके answer देते जाओ, comment section में मज़ा आजाएगा, इसका नाम hint है भाई, hint है, नाम चालू हो रहा है, किसे z से, नाम चालू हो रहा है, z से, ठीक है, बागी तुम जानते हो, अब या आगे भी बताऊँगा, तो अब ये जो होता है, regeneration, ये anti-accidental process होता है, ठीक है, accident हो गया, कभी, तो कोई चीज, जैसे planary, accidentally cut गया, तो वो जो होता है, आपका regenerate कर जाता है, hydra, flat warm, and tape warm, चिपकली सार, इसमें क्यों नहीं है, चिपकली इसले नहीं है, क्योंको चिपकली maticellular है, और जो होता है, regeneration की capacity capacity रखती है, ठीक है, capacity of regeneration होता है, उसके पास में, spore formation, spore क्या होता है, pollen grains जैसे तुमने पढ़े है, pollen grains अभी नहीं पढ़े है, पढ़ाऊंगा, ये spore होता है, छुटे-छुटे single cells के spores बनाना, spore मतलब क्या दाने, single cell के दाने बनाना, उससे germinate करना, जैसे कि फंगाय हो गया, immersion हो गहे, ये single cell के दाने बना के germination कर रहे होते हैं, single cell का दाना बना लिया, अब वो single cell के दाने, बस्ट होते हैं, और ये ओड़ जाते हैं, हवा के जरी हैं, हवा ज़वा के जरी ओड़ जाते हैं, और ये जहां पर जाके गिरेंगे, वहाँ पर फंगाए, जाओ जिने लगे ही, जैसे ब्रेड फंगाए होता है, ब्रेड मोल्ड, तो वो क्या कहते हैं, वो ब्रेड मोल्ड पूरे ब्रेड में कैसे पहल जाता है, यही स्पोर्स की वज़ा से पहल जाता है, यह दो तरीके के स् इधर आगे टहील नहें हो, अभी हमारा जो होता है, the end कर देंगे, चलो, हाँ, हम क्यों को प्रचोंग कर चुके हैं, लिए अगर क्यों कर दो रहा होता हो, अभी बताता है, चलो, अब आजा भाई, को नीडिया, को नीडिया क्या है, non-motile, motility नहीं है, motility क्या होते हैं, motility बो भास में for the locomotion ठीक है अब हमारा नेक्स आता है वेजिटेटर पर्पोगेशन वेजिटेटर पर्पोगेशन नेचुरल होता है और आटिफिचल होता है नेचुरल हमारा जो ता है रूट स्टेम लीव के दरी होता है जैसे ही कि यह देख रहे हो यह हमारी घास है इसको रॉनर क कैसा यह घास यहां पर होगी अपना ही खिस्टेम आगे बढ़ाया और फिर यहां पर होगी फिर और स्टेम तो अगर घास अभी बाहर जाना अभी जाओगे पढ़ने के बाद में बाहर तो देखना घास होगी होगी घास अगर कोई बड़ी सी घास उससे उखाड़ना उसक ये से होता है sweet potato तो ये roots उसकी roots grow करती है जैसे guava, sweet potato और डेलिया ये जो होता है आपकी इनकी birds जो होता है डवलप हो जाते हैं और वो नया पेल बना रहे होते हैं जैसे grass और strawberry ठीक है अब उसके बाद मैं underground stems की बात करूँ जैसे हमारा ये potato को दबा दो potato tuber को दबा दो भाईया ये onion को दबा दो onion को दबाओगे न मिट्टी में तो भाईया नया onion का plant निकली आएगा अधरक, अधरक को दबा दोगे भाईया अधरक, बंदर कहा जाने अधरक का स्वाद तुम बंदर हो, नहीं सर हम नहीं है हमने अधरक खाई, ये बल्कु सही बात है चल, तो भाई, बंदर के नहीं हम अधरक को भी अगर जो होता है जमीन में दबा दे तो हमारा अधरक से भी नया पेड़ोगी आएगा अब जो leaf है इसका example ब्रायोफाइला में अकेला अकेला example ब्रायो फ्ला्यम है leaf, leaf में से reproduction होना leaf में से reproduction होना leaf में से नये plants का growth नये plants की growth, growth, growth नये plants growth होते हैं क्यों? leaf में totally potential मौझूद है simple part totally potential मौझूद है तो leaf जहां पे गरेगी वहां पे नया plants ओगने लागेगा किसी कर जोस तो नहीं कमो इनष रोडALLY पड़े सब्सक्राइब संसलों टॉल्च को कैसे करते हैं। सबसे पहले क ws कटिंग कैसे होती है ? बहए तू नФथ है किसकी घर में उस गुलाब है वो किया कॉल कुल को कीजनी नहीं शिबży सब्सक्राइब वो cutting कहिलाती है ठीक है हाँ बहुत बड़ी असन रोज और शूगर केंग की cutting होती है अब नेक्स्ट हमारा क्या नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट हमारी लेरिंग लेरिंग क्या है वह एक जो होता है यह प्लांट है इसमें से एक आपका कहते हैं roots ले, stem ले, एक बड़ी सी टहनी ले, टहनी को दबा दिया नीचे आप टहनी को दबा दिया यहाँ पर कहीं पर कोई tumor होगा, bird होगा तो वो यहां से roots की growth चाल होगा यह roots की growth होगी जब रूट्ट यहां पर अच्छी तरीके इस growth होगे, यहां पर कल्ले आने लगे, पत्ते आने लगे, तो भाईया यहां से काड़ दिया, यह layering कहला आती है, चीक है, layering कहला आती है, अब grafting, grafting होती है, तुम्हारी समेरया एगिनेटा में, है, समेरा एगिनेटा यह कौन है, को मेरे पास में आम A, और एक आम है मेरे पास में आम B, आम B की, जो होता है, देख रहो, size किता है, छोटा सा है, लेकिन बहुत मीठा है, आम A, बहुत बड़ा size है, लेकिन मीठा नहीं है, बहुत छोटा size का है, मीठा बहुत है, बहुत बड़े size का है, लेकिन मीठा नहीं है, क दोनों की चीज़ें हमने जो हता है जोड़ दीया तृम आरन जो हुता है आपका एक काफ़ी बड़ा है ज्युक्त है डौनों उसका उंडे आम में शादा बड़ा आम भी होगा उसका जैसे कि तुम मुंबईया आम खाते हो मुंबईया आम सब लोग न खाया होगा बंबईया आम इसको कहते हैं बंबईया आम कैसा होता है बंबईया आम ग्राफ्टेड आम है ठीक है कैसा आम है ग्राफ्टेड आम है identical नहीं होते हैं, तो वही बात है, new शकल की formation है, इसे कर ज़रा हम करती हैं, new शकल की formation होती है तुमारी ठीक है, नियू शकल जब बनती है, तो भाईवो case का result है, sexual reproduction का result है अब यहाँ पर sexual reproduction में नई शकर बनी यानि कि भाई आप variation आ गा इधर इधर variation है भाई इधर variation आ गया अब variation आने से क्या होता है chance of survival बढ़ जाता है समझे? नहीं समझे chance of survival बढ़ जाता है chance of survival बढ़ने का मतलब सर क्या होता है survival survival नहीं जानता नहीं से नहीं जानता बेर गिल्स देखे हो? हाँ देखे है survival नहीं जानते हैं हाँ अब जानते हैं सर ठीके तो chance of survival बढ़ जाता है chance of survival बढ़ने की बजहा से यह आपका काफी ज़्यादा preferable mode of reproduction है according to Darwin theory of evolution heredity में से evolution तोड़ गया heredity पढ़ाना है तो Darwin theory की क्यों बात कर रहा है सर खाली हमको tension दे रहे है ओ नू चलो तो भया हमारा variation होता है यहाँ पे slower mode of reproduction advantages क्या है इसके वही advantages है various species के जब DNA इंक बूसरे में incorporate करते हैं तो क्या होता है तो survival होने के chances बढ़ जाते हैं अब यहाँ पे नई uniqueness और identity आती है हर एक species के पास में हर जो नई generation होगी वो unique होगी identical होगी उसकी अपनी खुद की identity होगी खुद की uniqueness होगी तो नई generation के हिसाब से generation generation इसमें changes आते रहते हैं और unfavorable condition में organism को survive करने का पूरा पूरा chance देता है अब gametes क्या होते हैं gametes वो cells होते हैं जो कि आपकी characters को carry करते हैं for the reproduction यहने sex cells भी कहा जाता है कुछ organism में male और female gametes identical होते हैं जैसे कि spirogyra और कुछ organism में male और female gametes अलग-अलग होते हैं जैसे human beings human beings में male gametes sperm है female gametes ओवा है चलो plants के अंदर देख ले unisexual और bisexual conditions दोनों हो सकती है एक फिलार है उसके अंदर unisexual और bisexual conditions दोनों हमें देखने को मिल सकती है कैसे सर्व देखो भया unisexual का मतलब भया इसमें या तो female reproductive part मौझूद होगा या male reproductive part मौझूद होगा जैसे कि papaya और watermelon papaya और watermelon unisexual है इसके अंदर या तो male part है या तो female party होगा आपका क्या करते हैं पूरे के पूरे plant के अंदर तो example important है डारेक्टली पूछा जा सकता है सीबसी के अंदर bisexual के अंदर भया या दोनों part मौझूद होते हैं जैसे कि china, rose और mustard structure, flower का देख रहे हो ये है flower का structure अब flower का structure की बात करूँ तो flower के structure में ये stack होती है जो कि पूरे के पूरे flower को आपका hold कर रही होती है ठीक है पूरे के पूरे flower को hold कर रही होती है ऊपर से ये thalamus होता है ऊपर से क्या होता है ये thalamus होता है thalamus क्या करता है थैलमस आपका पूरे के पूरे फ्लार को होल्ड करके रखता है, फिर हमारी सेपल्स होती है जो कि पेटल्स को होल्ड करके रखती है फिर होता है हमारा क्या, फिर होता है भाईया यह हमारा पेटल्स, पेटल्स वाला क्या हिसा है पेटर्स वाला हैसा for attracting आपका कीड़ा मकोड़ा for attracting insect ठीक है इचार कीड़ा मकोड़ा ठीक है आप उसके बाद में ये देख रहे ये जो है कार्पल और पिस्टल वाला पार्ट ये हमारा फीमेल पार्ट है ये फीमेल पार्ट है और यह जो एंथर है इसे stamin का आ जाते है हमारा male part है फार सिरी है ये फलार है ये कैसा फलार हो गया तो ये बहaya bisexual flower हो गया ities भाइसेक्शल flower हो गया ये हमारा कैसा फलार हो गया भीया ये बाइसेक्शल flower हो गया अब यहाँ पर देख रहा है, यहाँ पर जो stamin होता है, उसके अंदर produce होते हैं, pollen grains, stamin का जरा structure देख लो भाई, यह stamin है, enter, connective of lament, यह pollen sec होते हैं, जिसके अंदर भाईया, pollen grain मौजूद होते हैं, pollen grain का production हो रहा होता है, अब यह pollen sec कैसे होते हैं, pollen sec, detail class 12, chapter number 2, के अंदर आएग यह बाई, यहाँ पर चार होते हैं, चार pollen sec होते हैं, एक लोब में दो होते हैं, एक लोब में कैसे होते हैं, दो होते हैं, लोब किसको कहा जाता है, एक हिससा, दूसरा हिससा, ठीक है, समझे, हाँ सा समझ गए, एक लोब में दो pollen sec होते हैं, और चार होते हैं, इसको tetra, tetra, tetra sporengiate कहा जाता है by lobed दो lobe है और tetra sporengiate है कैसा structure होता है by lobed दो lobe है tetra sporengiate tetra sporengiate by lobed and tetra sporengiate भाई तो इसमें जो होता है दो lobe है चार sporengiate है तो इसे by lobed tetra sporengiate structure कहा जाता है यहाँ पर production होता है किसका pollen grains का परोड़क्शन होता है pollen grains का production होती तुम समझती हाँ समझती सब अब यहाँ पर total 4 pollen से होते हैं और यह production करता है pollen grains का pollen grains क्या है male gamete है plant के अंदर अब यह हमारा female part है यह हमारा carpel कहलाता है यहाँ पर stigma होता है अंदर ovary होती है यह ovary वाला हिस्सा है यहाँ पर pollen grain आकर attach हो जाता है अब सब pollen grain पहलांट पैचानता कैसे है कि हमारा ही pollen grain plant को पता कैसे चलता है plant को पता इस तरीके से चलता है पॉलन ग्रेंज का, कि यहाँ पर जो पॉलन ग्रेंज आकर अटाच होता है, तो यहाँ पर कुछ special type के hormonal identifiers लगे होते हैं, जो इसको identify कर लेते हैं, अच्छा ही हमारा ही है, तो इसको अंदर ले लो, हमारा नहीं है, भेग दे भाई, हटा इसको, हमारा नहीं है, ठीक है, तो ह हमारा है, तब ही अंदर लेना, हमारा नहीं है तो अंदर नहीं लेना, तब ही जो होता है, इसको accept करेगा, तब ही pollen tube बनना चाल जाएक, और जैसी एक को accept करना, बाकियों को reject कर देता है, एस हमारा humans के अंदर होता है, ठीक है, ओवरी होती है, औरometers केवित' को झावेटी को इ पॉलिनेशन एंधर से स्टिगमा की उपर पहुंचते कैसे हैं कई सारे मेथड हो सकते हैं इसके पहुंचने के लिए कई सारे मेथड सर जैसे कि लिए प्लांट को चुआ रहे हैं तुमने लिए भीडिनेशन लग गए अब तुमने गए तुमने फीमेल प्लार को चुद्ध कैंटाइए तो बहुम्हारे हातों के जरीए पहुंच गया प्लांट खाना रखता है किल मकॉलों के लिए क्या कि हमारा रिप्रोडक्शन हो सके, किल मकॉलों हमारे पास में आए और हम उसके जरी एक पॉलन ग्रेन को ट्रांस्वर कर सकें, ठीक है, पॉलिनेटिंग एजेंट्स कहा जाता है, जिसे विंड हो गया, वाटर हो गया, इनसे पॉलिनेशन, जीनो गयमी, तेन तरीके के होते हैं, आटो गयमी, जिटनो गयमी और जीनो गयमी, जिटनो गयमी है नहीं तुमारे में, आटो गयमी और जीनो गयमी है, चलो देखते हैं, आटो गयमी क्या होता है, एक सेम फ्लार में, यह हमारा एक फ्लार है, यह हमारा क्या जाए उसे हम self-pollination कह रहे होते हैं ठीक है cross-pollination क्या होता है एक plant के एंथर एक plant के flower के एंथर से यह एक plant है इसके flower था उसमें एक एंथर था लग हुआ ठीक है दूसरे plant के flower के जैसे कि हमारा पी आपका क्या करता है प्लांट self-pollination कर रहा होता है और ओनियन ब्रॉकली वगएरा क्या कर रहे होते हैं यह cross-pollination कर रहे होते हैं अब pollination करने के बाद से क्या होता है pollination करने के बाद होता है Fertilization यानि भाही pollen tube का formation pollination जैसे ही हो जाता है उसके बाद मे सब्सक्राइबट यहाँ पर आपके अटाच हो गया अब यहाँ से pollen tube बनना चालू है पॉल्ले ट्यूप बनना चालू हो जाएगी और zygote यहाँ पर zygote का formation हो जाएगा अब जब zygote का formation होता है यहां से वो हिस्सा आता है जहां से CBSC maximum question पूछ रही होती है maximum maximum question साते है CBSC के यहां से क्या सर seed formation और जो होता है कौन किसमें develop होगा जैसे zygote embryo बनाता है ovule thick coat बनाता है seed बनाता है ovary fruit बनाती है ovule seed ovary fruit zygote embryo यह याद कर लो इससे हटके plant reproduction से ज़्यादा इससे important ज़्यादा topic कोई है नहीं यहां से triple star भाई question आया फसेगा इदरी से ठीक है next हमारा germination germination होता है seed हो जाती है अब human means के अंदर sexual reproduction कैसे होता है सबसे पहली बात तो human body जब ready होती है reproduction के लिए उस stage को क्या कहते है जब human body ready हो जाए reproduction के लिए उस stage को कहा जाता है यह puberty stage उसमें बहुत सारे changes आते है human body के अंदर जैसे कि अगर एक man child है तो वो grow होगा chest का broaden होना beard growth अवास का deep हो जाना ठीक है वो क्या है वो puberty के changes है अब human male के अंदर यह कब आती है 13 से 14 साल के अंदर छीक है human female के अंदर कब आती है human female के अंदर क्या changes आते है development of memory glands thighs पर fat का इखटा हो जाना wise or soft हो जाना high pitch wise हो जाना छीक है skin का soft हो जाना तो यह सारे जो होता है development human female के अंदर कैसे आते है changes क्या क्या होते है thick hair growth under armpits and genital area and facial hair changes wise यह male के अंदर है occasional penis enlargement यह भी male के अंदर female के अंदर क्या है mastocycle का start होना breast enlargement and जो होता है growth of hair ठीक है यह आपका male हमें जो होता generalification changes देखने को मिल जाते है अब human जो male reproductive system है उसके अंदर क्या होता है कुछ चीज़े होती है यह हमारा human male reproductive system है अब देखो यहाँ पर सबसे पहले है यह हमारा क्या यह हमारा testis टेस्टीज वन पेर होती है वन पेर होती है कहां होती है outside the body outside the body होती है क्यों? क्योंकि for the production of sperm temperature 2 degree 2 degree Celsius कम चाहिए as to the body इसलिए जो होता है यहाँ पर testis outside the body locate होती है यहाँ पर testis एक पेर में होती है testis में production maturation of sperm होता है उसके बाद में sperm चले जाते है epididymus में epididymus यह वाला हिस्सा यह वाला हिस्सा हमारा epididymus कहला रहा होता है epididymus में sperm रहते है और जो होता है इनका after maturation होता है और जब तक store रहते है जब तक ejaculation ना हो जाए ठीक है ejaculation ना होने तक यह यहाँ पर store रहते है अब ejaculation होने के लिए यहाँ पर यह वास difference है यह पूरी वास difference यहाँ से जाती है घूमती है और यह semannical vesicle और prostate gland का secretion लेते हुए फिर यह यूरेथरा के थूर निकल जाती है यहाँ पर यह copper's gland भी है यह यूरेथरा क्या है यह यह देख रहो यह urinary bladder भी है तो यहाँ से urine भी pass होता है यहाँ से sperm भी pass होता है तो इसलिए यूरेथरा को नाम दे दिया जाता है अब यहाँ पर देख रहो इन कोई glands है यह देख रहो semanical vesicle, prostate gland, copper's gland इनका क्या काम होता है वाज डिफरेंस का काम पता चल गया सर टेस्टीस का भी पता चल गया और यह पर डिटान स्क्रॉटम क्या है यह जो pouch है इसे स्क्रॉटम कहा जाता है अब इसके बारे में जरब बात करते हैं हमारे जो होता है जो glands मौझ होता है reproductive glands यह concept तीन glands हमारे पास में prostate, semanical vesicle और copper's gland इनका काम important है इसमें सा कर मैं सबसे जादा important बात बताओ तो जो पूछता ICBC semanical vesicle prostate के बारे में पूछ लेगा और copper gland जादा नहीं बूछता कभी कभा prostate gland, milky fluid को secret करता है जो की sperm की mobility कराता है semanical vesicle semanical vesicle, viscous fluid को secret करता है जो की mobility कराने में काम आता, दोनों को का mobility है copper gland, mucus को secret करता है to lubricate the female passage, ठीक है तो यह lubrication का काम copper gland करता है और बाकी यह दोनों जो होता है, वही, sperm की mobility और इसके अंतर बहुत सारे ions वगएरा भी मौजूद होते हैं जो sperm को जो होता है, the nature होने से खराब होने से बचा रहे होते हैं अब sperm क्या है भाई, male gamete sperm, क्या-क्या carry करता है भाई देख लो, सबसे पहली बात, इसके यहाँ पर head है, head में nucleus है nucleus में होता है, भाईया, genetic material genetic material यह genetic material कहीं कर रहा है, फिरे mid piece है यहाँ पर कुछ acrosomes होते हैं acrosomes acrosomes और कुछ mitochondria होते हैं mitochondria for energy production for energy production, क्यों energy produce करना है, क्योंकि यह tail है tail से movement होता है, tail से move करता है ठीके, tail से move करता है और जो होता है इस पाम आपका testis से epitidymus जाते हैं वहाँ पर mature होते हैं during the intercourse यह जो होता है release हो जाते है ठीक है आसर बिलकुर ठीक है अब यहाँ पर जो होता है यहाँ पर हमारा यह पूरा का पूरा male वाला हो गया अब जो होता है female वाले में आते हैं female reproductive system में diagram के जरीए ज़रीए ज़्यादा समझा देता हूँ तो तुम्हें मज़ा आ जाता है ठीक है आप female reproductive system के अंदर बहिया देख रहे हो यह ovary pair of ovaries है यहाँ पर एक बात मैं बताना चाहता हूँ human male के अंदर आपका sperm production throughout the life चलता रहता है लेकिन human females के अंदर after age ovaries का production कम हो जाता है बंद हो जाता है क्यों? यह कि जब human body बनती है आगर वो female में develop हो रही है तो भाई उसमें 2 lakh plus ovaries का production at the time of development होता है मतलब inside your mother's womb ठीक है तो वहाँ पर development होता है फिर उसके बाद में after the birth कोई भी ovary का development नहीं होता सिर्फ ovaries आपका mature होती है ovaries mature होती है उनका कोई extra ovaries form नहीं होती इसलिए भाई यह ovaries का production सिर्फ ovaries का maturation ovaries में हो रहा होता है ठीक है? कोई भी production ही होता sponge का production हो रहा होता है overrease का production नहीं होता, maturation होता है सरफ, ठीक है, अब overrease यहाँ से mature होकी, यह आती है, fallopian tubes से, यह हमारे uterus होता है, जो की हमारा womb कहलाता है, ठीक है, womb कहलाता है, यही आपका जो होता है, gaurb कहलाता है, आपका हिंदी के अंदर, ठीक है, womb, अब यहाँ पर जो होता है भाई यह जो वूम है फिर उसके बाद में आपका रिलीज होते हैं अब भया यहाँ यहाँ पर अलग-लग चीजों का काम है फिक है जैसे झमेल सेक्सेल को प्रेड्यूस करती है female hormones estrogen and progesterone को secret कर रही होती है ये अब फेलोपीन ट्यूब क्या है फेलोपीन ट्यूब इसको जो होता है grab कर लेता है और ये इसको लेके आता है uterus में सर्फ fertilization कहां हो रहा होता है sperm and ova का होता है fusion कहां हो रहा होता है ये fusion हो रहा होता है by stomach junction पे खेले हो होता है येन Fleet कहां हो रहा होता है यहां पे फेलोपीन ट्यूब मुल रहा होता है मुला हुआ होता है फिलोपीन ट्यूब वहां पे fertilization होता है जोना esthamic junction fertilization flopen tube के अंदर होता है कोじ बात नहीं you have to just mark Filipino tube तो तुम्मारा आशर सही हो जाएगा अब यूटरस, पीर शेप, मस्कुलर स्रक्चर होता है, फीटरस यहां पर डवलप करता है, नेरो पार्ट, लोगर पार्ट को सर्विक्स का जाता है, वजाईना, स्पर्म डिस्चार्ज यहां पर होता है, बर्थ के नाल की तरह एलेक्ट करता है, ठीक है, ओवम की बात करें, जो की फीमेल गैमीट है, फीमेल सेक्सल है, ओवा, अब जब जो होता है, बीफोर बर्थ मैंने कहा नहीं, दो से तीन लाग के मैचुर एग होते हैं, आफ्टा थी बर्थ कोई भी एका प्रोडक्शन नहीं हो रहा होता है, ठीक है, जब प्यूबर्टी फीमेल अटेंड करत अब मैस्टूरेशन के अंदर, जब जो फर्स्ट मैस्ट्रोल साइकल होती है, वो बारस साल के एज पर अप्रोड स्टार्ट हो जाता है, मैनार्ख, मैनार्ख का जाता है, ठीक है, लास्ट मैनोपॉस होती है, जो कि 45 से 55 साल के बीच में हो सकती है, ठीक है, 45 से 55 साल, यह मतल रहना होता है कि भाई जो होता है क्या हो जाए तो इसलिए भाई आपका यूटरस हमेशा हर बार हर महीने अपने आपको प्रिपेर कर रहा होता है ठीक है आप फटलाइजेशन नहीं होता है तो एंडोमेट्रियम एंडोमेट्रियम क्या है सार ये वाली एंडोमेट्रियम ये यह inner layer, यह breakdown कर जाती है, क्योंकि यह thick हो जाती है, ताकि जो होता है fetus को receive कर सके, तो यह यहाँ पर अगर fertilization नहीं होता, fetus का formation नहीं होता, तो यह breakdown कर जाती है, endometrium, ठीक है, यह beach वाली myotrum होती है, and then हमारी outer layer होती है, endometrium की बारे में बात करते हैं, endometrium अपने आपको prepare करती है जब अगर fertilization नहीं हो तो यह breakdown हो जाती है, इसको हम लोग जो होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग जो होता है, mesuration कहते हैं, mesuration कहते हैं, और bleeding होती है इसके अंदर, 2-6 दिन तक चलती ही, फिर से यह cycle repeat होने लगती है, यह इधर सब यह graph क्या है, hormone level है यह, तेक stages नहीं, यह degeneration of over हो गया, ठीक है, अलग-अलग stages जब ovulation होता है, तब हमारे females के अंदर, जो hormones हैं, वो peak पर रहते हैं, peak पर रहते हैं, और यह देख रहा हो, यह आपका जो होता है, क्या गयते हैं, आपका endometrium की thickness है, यह देखो endometrial cycle, यह देखो कितनी ज़्यादा पतली हो ग रहाता है, ठीक है, और FSH follicle estimating hormone हमारा जो होता ही, ओवा को develop करने में काम कर रहा होता है, ठीक है, अब यह हमारा menstrual cycle हो गई, fertilization कैसे होता है, fertilizer हो जाता है, दोनों में, जैसे ही, दो mixture होते हैं, zygote बनता है, zygote वो cell है, जिसके अंदर, humans के अंदर, totipotency मोजूद होती है, कि वो पूरा पूरा human being बना सकता है, zygote, ठीक है, अकेला cell है, human being के अंदर, जो totipotent होता है, और फिर यह embryo कैला रहा होता है, embryo कब कैलाता है, जब 8 cell हो जाते हैं, 8 cell में embryo, यही से तुम आए हो, यही से हम आए हैं, यही से सब आते हैं, ठीक है, तो यह zygote single cell, जब दिखते भाई, uterus में यह implant हो जाता है, और वहां से आपका चाल हो जाता है, आपका pregnancy period, जो कि 9 month का होता है, sexual reproduction as compared to asexual reproduction, काफी ज़्यादा slow होता है, slow इसलिए, क्योंकि इसमें generally भाई, आपका time लगता है, क्योंकि variations होते हैं, complications होते हैं, तो इसलिए, as compared to asexual reproduction, यह mode of reproduction काफी हमारे लिए छोड़ता हूँ, क्यों हमारे लिए कुछ छोड़ता हूँ, सर बता दो, इसलिए कि तुम पढ़ोगे तो कुछ knowledge आएगी, यह बढ़ा दूँगा, तो तुम पढ़ने की तरह इसको पढ़ोगे, खुद पढ़ोगे, चीज़ें तुम समझ रहे होगे, कुछ न जो पिन टुब को काट के लाइगेट कर दिया जाए, तो भाई यह वो टूबिक टॉमी होता है, तो उसके बाद में जो होता है, फीमेल, आपका रिप्रडक्शन नहीं हो सकता, ठीक है, न्यूब फॉर्मेशन आपको पता है, सारी चीज़ें, यह आपका नॉर्मल चीज़ मैंने भाई, तो इसनाब यह है आपका overall one shot, उम्मीद करते हैं, पूरा का पूरा चैप्टर दिलो दिमांग में सेट हो गया होगा, यार हमने इसमें बहुत जाला मेनत करी है भाई, और आपके अपने भाईया का चानल है, तो प्लीज और प्लीज इस वीडियो के एक लाइक जरू करना नहीं आ रहे हो, अभी कभी चानल को सब्सक्राइब करों बहुत सारे और one shots आ रहे हैं, बहुत ही भैतरी in explanation के साथ में, और भाईयो जो तुमने अपने parents से promise करा है, 98% marks लाने का, अस promise को साथ में मिलके पूरा का करते हैं, और जो अतायों को proud feel कराते हैं, प्लीज